हेलो श्टुटेंट्स, आइम सुमन तेवतिया, हैं ने यह बूटीफूल पोयम, दा इस्चूल बॉइ बच्चों यह जो पोयम है, यह छोटे बच्चों के ऊपर ही है, कि छोटा बच्चा चाहता क्या है इस поряд में ये बताया है कि parents उसे क्या दर्वाआते हैan, छोटा बच्चा चाहता क्या है? ठीक है? कि बच्चा जो है school जाना पसंद नहीं करता, वो morning में गूमना पसंद करता है, birds के साथ रहना पसंद करता है, nature के साथ रहना पसंद करता है, जो चोटे बच्चे की बात हो रही है तो देखी जिस पोएम में है क्या और आगे जो इस पोएम में एक बच्चा है इसक्ट अब इस पोई में बता जाएगा कि किस चीज ने उसको NFP कर दिया, किस चीज ने उसको NFP कर दिया, नि क्यों दुखी क्यों है, Why he is so sad? Why does he compare himself to a bird that lives in a cage or a plant that withered when it should blossom? क्या क्या रहिए? कि उस बच्चे ने अपने को एक बढ़ से compare क्यों किया? वो भी एक ऐसी बढ़ से, जो एक cage में है, पिंजरे में बंध है, पिंजरे में इगा रही है, और या फिर ऐसी प्लांट से अपने को compare किया है, ऐसी प्लांट से अपने को तुलना किया है, जो विदर हो गया, मुर्जा गया है, जबकि उसको blossom होना चाहिए था, जबकि इस टाइंप उसको खिलना चाहिए था, अगर वो मुर्जा गया है, दो चिले से अपने को compare किया है, एक तो बढ़ से, जो cage में बंध है, और cage में इगा रही है बस ऐसी, और दूसरे किस से compare किय जबकि इस समय उसको blossom होना चाहिए था, खिलने चाहिए था, तो फूल आने चाहिए थे, यह है इसमें, so students, let us start the first extension, I love to rise in summer morning, अभी हापे जो I आया, I will refer to the boy, school boy, I love to rise in a summer morn, when the birds sing on every dream, a distant huntsman winds his horn, and the skylark sings with me, oh, what sweet company, क्या कहता है इसमें बच्चा, I love the rise in summer morn, summer morn में जब summer होती है, गर्मया होती है, और उस टाहिम में, बच्चा कहरा है कि मैं जल्दी उखना पसंद करता हूँ, बच्चा कहरा है कि मैं सुबह मौर्णिंग में जल्दी उखना पसंद करता हूँ, बच्चा कहरा है कि मैं सुबह मौर्णिंग में जल्दी उखना पसंद करता हूँ, बच्चा कहरा है कि मैं सुबह उखना पसंद करता हूँ, बच्चा कहरा है कि मैं सुबह उखना पसंद क इसे कोष्ग तो होण और जो टिस्टेंच हंसमैन है हंसमैन अचैनल को और शिकारी भी अपना खोन बजाते हैं दो शिकारी युद बजाते हैं उसके आवाज इसको सुनाई लीती है And the Skylark sings with me Skylark is a kind of bird Beautiful bird होती है तो और क्या कहता है कि एक Skylark को जब गाती है तो मैं भी उसके साथ गाला पसंद करता हूं यानकि मुझे भी अच्छा लगता है कि जिससे में गाती है तो मैं भी उनके साथ गाँ ओ गोड स्वीट कंपनी और ये कितनी स्वीट कंपनी है उनकी कंपनी कितनी अच्छे है यानकि बच्चे को जो है तो उस नेचर की कंपनी को पसंद है मुझे उसको लाइक करता है ओके इदिज के लिए नेक्ट चैंजब बट तो गो तो इन समर मोड बट तो गो तो स्पूल इन समर मोड इन ड्राइट ओल जो है जब है अब देखो इस चैंजब में क्या करता हूँ और फिर बताया बट तो गो तो स्पूल इन समर मोड नेक्ट शमर में क्या होता है में जून के महिने में छुटिया पढ़ी होती है बच्चे की जून में चुटिया पढ़ जाते है जो समर होती है गर्मियां होती है अब गर्मी में जब उसको इसकूल जाना पढ़ता है तो वो बच्चे को पसंद नहीं है बट पो गो टो इसकूल इन समर मोड लेकि समर में पूल जाना पड़ता है, पच्छा पहता है गोलन ना फिर ना, बड़ के साथ रहना, बेचर के साथ रहना लेकिन उसे स्पूल जाना पड़ता है ओ, it drives all joys away इसे क्या होता है, उसके सारे खुशियोंपे जो इसके joys है happiness है उसके सब खुशियों में पाली फिर जाता है कब जब उसके गर्मियों में स्कूल में जाना पड़ता है अंटर अक्रूल आईवोंड दा लिटिल वन्स इस्पेंद डे अंटर अक्रूल आईवोंड का मतलब उसकी जो लाइफ होती है को बहुत ड़त हो जाती है इस्कूल में जब तो उसकी लाइफ जो है बहुत ड़त हो जाती है नीरश हो जाती है another one spend the day in sign and untnight अब जो इस छोटा बच्चा है छोटा नड़का है यह अपना दिन कैसे spend करता इस्कूल में sign, sign का मतलब निराश, बिल्कुल परेशान एंड इसमें, यहां कि कोई उसमें excitement ही नहीं है, उसाई नहीं है बस ऐसे ही चुप चाप परेशानिशी में अपना time बुजाता है यहां कि बड़ा नीरस उसका time होता है जो बच्चे को बिल्कुल लाइक नहीं है बिल्कुल पसंद नहीं करता बच्चा इस तरह का time pass करना इस तरह से time बुजाना जो बुजाना पड़ता है I hope it is clear to you remaining part of this lesson will be covered in our next video Thank you